दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल 100% Selection में। दोस्तों कैसे हैं आप? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। लेकिन दोस्तों मुझे पता है आप थोड़े से टेंशन में होंगे, क्योंकि पता है कि कोविड नाइन्टीन के चलते हुए एग्ज़ाम का कुछ स्पष्ट तरीके से नहीं पता है कि एग्ज़ाम ऑनलाइन होंगे क्या ऑफलाइन होंगे। दोस्तों कोई बात नहीं, आपको टेंशन नहीं लेनी है, बस आपको अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करते रहिएगा। जैसा भी होगा हम पेपर देने के लिए तैयार हैं बस। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए BTEUP 2018 का पेपर सॉल्व कर रहा हूं और 2018 के पेपर का कुछ भाग मैं सॉल्व करूंगा, नेक्स्ट वीडियो में उसको पूरा कर दिया जाएगा। तो दोस्तों बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा, बहुत छोटी वीडियो बनाऊंगा और बारह, दस बारह क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा, ठीक है। तो बिल्कुल कंसंट्रेशन से देखना है। तो दोस्तों फटाफट अंदाज में ज़्यादा बात ना करते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कौन-कौन से क्वेश्चन मुझे कराने हैं आइए मैं दिखाता हूँ। दोस्तों एक तो सबसे पहला क्वेश्चन कराना है, ठीक है, फिर उसका A, A part, B part, इसका सी पार्ट, इसी तरीके से दोस्तों इसके सारे पार्ट में सॉल्व कराऊंगा। और उसके पश्चात सॉल्व कराने के बाद जो नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा उसमें हम नेक्स्ट भाग को बनाएंगे, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ देखिएगा जितने भी मैंने आपको ये दिखाए हैं ये अभी मैं सॉल्व कराऊंगा। आइए दोस्तों सॉल्व कराता हूँ मैं। यहाँ देखिए दोस्तों श्रेणी में सबसे पहला क्वेश्चन हमें दिया हुआ है four plus eight plus twelve dash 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 के दस पदों का योग ज्ञात कीजिए। दस पदों का या, ज्ञा, योग ज्ञात करने का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, S N is equal to N by two two A plus N minus one into D, ठीक है। यहाँ पर ए का मान दिया हुआ है, डी का मान दिया हुआ है, डी मतलब सार्व अनुपात, सार्व अंतर, ठीक है, यानी दूसरे पद में से पहले पद को माइनस करके जो आता है उसको हम डी कहते हैं। एन का मान मतलब दस पदों का योग, दस मतलब यहाँ पे लास्ट पद मतलब एन का मान दे दिया है। उसके पश्चात हम यहाँ पर फॉर्मूले को लगा देंगे। फॉर्मूले लगाने के बाद में उसके वैल्यू को पुट कर देंगे, यानी एन की जगह हमने एन का मान यानी ten by two, two into A का मान ए की जगह ए मतलब प्रथम पद, ठीक है। अब ten minus one into four यहाँ से जैसे ही हम निकालेंगे तो यहाँ पे दोस्तों S ten is equal to दो सौ बीस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope दोस्तों बहुत अच्छे से समझ आ रहा होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बहुत ईजी सा क्वेश्चन है। यदि F X is equal to ten X तो एफ सिक्सटी का मान ज्ञात कीजिए। 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों, 2018 का पेपर ही सॉल्व करा रहा हूँ। तो एफ जहाँ जहाँ हमारा एक्स है इस वाले समीकरण में वहाँ वहाँ हमें 60 रख देना है। F sixty is equal to tan sixty और टेन सिक्सटी का मान आप अच्छे से जानते हैं कि रूट थ्री होता है, ठीक है। तो दोस्तों बिल्कुल इसका यही आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
एक एक नंबर के प्रश्न हैं, क्योंकि एक एक नंबर के प्रश्न अगर आपकी शुरुआत अच्छी होती है पेपर में तो आप आगे का क्वेश्चन भी बहुत अच्छे से सॉल्व कर जाते हैं। ठीक है दोस्तों, ये बात ध्यान रखिएगा। यदि a is equal to two i plus three j plus k का ए का मैग्नीट्यूड क्या होगा, इसका ए का मैग्नीट्यूड पूछा गया है, परिमाण पूछा गया है, तो ए का magnitude root a square plus b square plus c square. ठीक है, ए बी सी जो है ये आई जे के के गुणांक होते हैं, कोफिशिएंट। ठीक है, रूट टू का स्क्वायर प्लस के थ्री का होल स्क्वायर प्लस के वन का स्क्वायर, यानी ए का मैग्नीट्यूड हमारा रूट फोर्टीन निकल कर आ जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। दोस्तों आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Sine square alpha plus cos plus cos square alpha का मान आप हमेशा जानते हैं कि वन होता है। ठीक है, तो दोस्तों इतने इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बिल्कुल घबराना नहीं है, एकदम कंसंट्रेशन से अपने पेपर को सॉल्व करना है। ठीक है, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ देखिए दोस्तों, हमें दिया हुआ है d two y by d x square का मान बताइए। यदि y is equal to log x हो तो हमें डी टू वाई यानी हमें इसका दो दफ़े अवकलन करना है। ठीक है, तो जब हम इसका दो दफ़े अवकलन करते हैं तो क्या प्राप्त होता है, आइए देखते हैं। Y is equal to log x differentiate with respect of x, x के सापेक्ष अवकलन करने पर d y by d x is equal to d y by d x log x. ठीक है, अब दोस्तों यहाँ देखिएगा <clears throat> d d x log x का जो डिफ्रेंशिएट होता है वन अपॉन एक्स होता है। ठीक है, अब जब हम इसका दोबारा से अवकलन करते हैं, इस x को ऊपर उठाकर लेकर जाएंगे तो इसकी पावर माइनस वन हो जाएगी, यानी x की पावर माइनस वन। जब हम उसका डबल से डिफ्रेंशिएट करेंगे, पुनः अवकलन करेंगे, तो ये वाली यानी x की पावर n होता है तो एन एक्स की पावर एन माइनस वन। ठीक है, तो मान लीजिए कि माइनस वन जो है हमारा x है फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो n ये आ गया n, x की power minus one minus one. ठीक है, आप अच्छे से समझ रहे होंगे। तो दोस्तों इसका जब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, डबल डिफ्रेंशिएट करते हैं log x का, तो माइनस के वन अपॉन एक्स स्क्वायर आ जाएगा। I hope ये क्वेश्चन भी आपको समझ आ गया होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों बहुत ईजी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो क्वेश्चन पूछा गया है one two three four five six seven eight nine. ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया है, बोला गया है कि इसको हल करो। ये डिटर्मिनेंट का क्वेश्चन है, सिंपल इसको सॉल्व कर देना है। वन को हम बाहर रखेंगे, यानी पहली रो और पहला कॉलम छोड़ देंगे। छोड़ने के पश्चात इसकी मल्टीप्लाई इससे, माइनस के इसकी मल्टीप्लाई इससे, जैसे कि आप देख रहे हैं। ठीक है, पाँच ही कम पाँच, सॉरी पाँच ही कम पाँच कह रहा हूँ, पाँच नम पैंतालीस माइनस बीच में आठ छः अड़तालीस ये आ गया। अब माइनस का चिन्ह लेके ये दो को बाहर रखेंगे, ये वाली रो छोड़ेंगे और ये वाला कॉलम छोड़ेंगे, सॉरी ये वाला कॉलम और ये वाली रो छोड़ देंगे, इसकी मल्टीप्लाई इससे, इसकी मल्टीप्लाई इससे। ठीक है, चार नम छत्तीस आ गया और सात छंग बयालीस, जैसे कि आप देख रहे हैं, प्लस तीन थ्री बाहर रख करके इसको आप अच्छे सॉल्व कर लेंगे तो बत्तीस माइनस बत्तीस माइनस पैंतीस आ जाएगा। अब यहाँ से जब इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस थ्री माइनस प्लस के ट्वेल्व माइनस के नाइन यानी माइनस के बारह प्लस के बारह कट जाएगा, जीरो आंसर आ जाएगा। I hope ये क्वेश्चन भी समझ आ गया, बहुत ईजी सा क्वेश्चन था। आइए दोस्तों इस पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन पर। अगर हमें लिमिट का क्वेश्चन दिया जाए, limit x tends to three x square minus nine upon x minus three का मान ज्ञात कीजिए, तो आप एक्स की जगह तीन मत रख देना अभी, जब तक इसको सही तरीके से सॉल्व नहीं कर लेते हैं आप। क्या हम एक्स स्क्वायर माइनस नाइन को x x square minus three का होल स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। एक्स स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर यानी a plus b a minus b, तो x plus three x minus three, ठीक है। लिमिट अभी चलती रहेगी जब तक के सही तरीके से सॉल्व नहीं हो जाता। x minus three से x minus three को कैंसिल कर दिया जाएगा। अब हमें लिमिट को जैसे ही पुट करेंगे तो यहाँ से हम लिमिट को पुट करेंगे तो यहाँ से three plus three is equal to six इसका आंसर आ जाएगा। दोस्तों सिर्फ दिमाग में ये क्वेश्चन हो जाएगा अगर मैं आपसे बताऊं तो, क्योंकि मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए थोड़ी सी देर लग रही है, वरना मिन सेकंड का क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ देखिए दोस्तों, एक्स लॉग एक्स का अवकलन गुणांक ज्ञात कीजिए। एक्स लॉग एक्स में ये देखना है कि आई लेट लगाना है, इसमें आई लेट का नेम लगता है, मतलब inverse logarithm algebra trigonometry exponential function, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये जो है हमारा एल्जेब्रा है, मतलब x y z, log x मतलब लोगोरिथम, तो ये पहले रखेंगे हम, एल पहले आ रहा तो लोगोरिथम पहले, उसके बाद में एक्स। अब इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। तो आइए दोस्तों इसका डिफ्रेंशिएट करते हैं। लॉग एक्स प्लस के d d x, sorry log x d d x x plus के x d d x log x, ये मैंने आपको अच्छे से समझा रखा है अपने अपनी पहली वाली वीडियो में, ठीक है। अब यहाँ से लॉग एक्स तो हो जाएगा लॉग एक्स, ठीक है। अब इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसका डिफ्रेंशिएट वन होता है और वन की मल्टीप्लाई लॉग एक्स से करेंगे तो लॉग एक्स ही आ जाएगा, प्लस एक्स रखेंगे और इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे वन अपॉन एक्स हो जाएगा, इस एक्स से ये एक्स कैंसिल हो जाएगा, बचेगा वन, यानी लॉग एक्स प्लस वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope ये बात समझ आ गई होगी। आइए दोस्तों इस क्वेश्चन पर नजर रखते हैं। एक नंबर का क्वेश्चन कितना आ, लंबा पूछा गया है दोस्तों, यहाँ देखिएगा आप, माइनस वन प्लस वन को ध्रुवीय रूप में व्यक्त करो। अब लग तो ये छोटा सा क्वेश्चन रहा है, लेकिन ये क्वेश्चन पूरे एक पेज का है दोस्तों। आइए दिखाता हूँ किस तरह से। मान लेते हैं कि ये वाला जो हमारा दिया हुआ है ध्रुवीय रूप, इसको हम मान लेते हैं कि आर कोस थीटा प्लस के r sine theta into i, इसके रूप में लिख देना है, क्योंकि ये समीकरण होती है, ठीक है, ये आपको याद रखनी है। अब हम क्या काम करेंगे, इसकी तुलना इससे, इसकी तुलना इससे कर देंगे, ठीक है, ठीक है जी। अब वास्तविक तथा काल्पनिक भागों की जैसे ही हम तुलना करते हैं तो आर कोस थीटा, भाई आर कोस थीटा के बराबर क्या है, माइनस वन है, तो माइनस वन रख देंगे, ठीक है, समीकरण दो आ जाएगी।
अब R sine theta into I, इस आई के जो गुणांक में है वो वन ही तो है, तो R sine theta is equal to one, समीकरण दो समीकरण तीन आ गई। अब क्या काम करते हैं, दोनों समीकरणों को वर्ग करके आपस में जोड़ देना है। जैसे कि आप देख रहे हैं R R square theta, R square plus sorry R square cos square theta plus R square sine square theta minus के वन का स्क्वायर प्लस के वन का स्क्वायर, ठीक है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर। अब आर स्क्वायर कॉमन लिया, cos square theta plus sine square theta बचा is equal to to. अब यहाँ से ये तो होता है हमारा one, R square is equal to two, R is equal to root two आ जाएगा यहाँ से। अब एक्चुअली क्या होता है कि हमें, हमसे ध्रुवीय रूप पूछा गया है, ठीक है, हमसे ध्रुवीय रूप पूछा गया है, बस हमें क्या काम करना है, समीकरण हमारी पहली आ गई है, हमें आर का मान निकालना है और थीटा का मान निकालना है। जब ये दो मान पता लग जाते हैं तो हमारा आंसर आ जाए आ जाता है, मतलब ये समीकरण ध्रुवीय रूप में व्यक्त हो जाती है, ये वाली समीकरण तो दी हुई है, ठीक है। अभी हमें आर का मान पता चला है, अब हम थीटा का मान निकालते हैं। किस तरह निकालते हैं कि अगर हम अगर हम इस वाली समीकरण को इस वाले समीकरण से भाग देते हैं तो यहाँ से हमारा थीटा का मान निकल जाता है। आइए देखते हैं कैसे निकालते हैं हम। तो r sine theta r upon r cos theta is equal to one upon minus one, r से r cancel, sine theta upon cos theta होता है टेन थीटा, ये होता है माइनस वन, और माइनस वन टेन के पदों में जो मान होता है वो टेन एक सौ पैंतीस का होता है, टेन से tan cancel, theta is equal to one thirty five, ठीक है। क्योंकि अब 90 और 180 के बीच में जो होता है टेन वो माइनस में होता है, टेन नाइन्टी प्लस पैंतालीस यानी टेन पैंतालीस ही आ जाएगा, सॉरी सॉरी टेन एक सौ अस्सी, टेन एक सौ अस्सी माइनस, अभी हम जब इसका निकालेंगे तो यहाँ से हमारा देख, देखिए निकालता हूँ मैं एक मिनट, टेन एक सौ पैंतीस, अब इसका मान जब निकालेंगे तो हम यहाँ से क्या हम इसको इस तरह लिख सकते हैं, टेन दो सौ सत्तर माइनस के, इसको माइनस कर देंगे तो आ, क्योंकि हमारा जो चेंज होता है ना वो 90 में और 270 में चेंज होता है, 180 और 360 में चेंज नहीं होता है। तो यहाँ से हम टेन एक सौ एस एक सौ अस्सी माइनस के कितना निकल रहा है, पैंतीस पंद्रह पंद्रह तीस पैंतालीस, ठीक है, हाँ पैंतालीस निकल रहा है। अब यहाँ पर चेंज नहीं होने का तो ये हो जाएगा टेन फोर्टी फाइव और सॉरी हाँ टेन फोर्टी फाइव रहेगा लेकिन माइनस का होगा। क्यों? क्योंकि टेन एक सौ अस्सी और नाइन्टी के बीच में जो होता है माइनस का होता है। टेन पैंतालीस का मान क्या होता है हमारा फोर्टी फाइव, यानी माइनस के फोर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हमारा ये एक सौ पैंतीस का मान यहाँ से <clears throat> आ, क्योंकि माइनस वन का मान होता है, ठीक है। अब टेन से टेन कैंसिल, थीटा का मान एक सौ पैंतीस आ गया। आर का मान पता है, थीटा का मान पता है, इन दोनों मानों को समीकरण नंबर एक में लाके पुट कर देंगे, जैसे कि हमने समीकरण एक बनाई माना था इसको, ठीक है। अब इसमें पुट कर देंगे, वही इसका ध्रुवीय रूप हो जाएगा। आइए दोस्तों इसको पुट करते हैं। माइनस के वन प्लस आई यानी आर कोस एक सौ पैंतीस प्लस के आर साइन एक सौ पैंतीस इंटू आई. आर का मान मैंने नहीं रखा है, आई रखते हैं इसका मान। माइनस के वन प्लस के I is equal to R का मान क्या आया था, रूट टू आया था, <clears throat> कॉस एक सौ पैंतीस, cos one thirty five plus के रूट टू साइन एक सौ पैंतीस। चाहे तो आप इसका मान भी निकाल सकते हैं, कॉस एक सौ पैंतीस का, साइन एक सौ पैंतीस का, ठीक है। मैंने यहीं पे छोड़ दिया है, अगर आप निकालना चाहें तो आप निकाल भी सकते हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दीर्घवृत्त है, ठीक है, x square upon nine plus के y square upon four is equal to one के बिंदु वन कोमा टू पर स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करो, ये हमसे पूछा गया है। सिंपली हमें पहले इस समीकरण को सॉल्व कर लेना है, ठीक है। X square upon nine plus के y square upon four is equal to one, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे कुछ इस प्रकार की समीकरण आएगी, फोर एक्स स्क्वायर प्लस के nine y square is equal to छत्तीस। अब हम इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiate with respect of x, ठीक है। तो आठ एक्स प्लस के अट्ठारह y d y by d x is equal to zero, क्योंकि इसका तो जीरो हो जाएगा, अचर है, ठीक है। अब यहाँ देखिए दोस्तों, इस आठ एक्स को उठा करके उधर लेकर जाएंगे तो अट्ठारह y d y by d x minus के अट्ठारह एक्स। अब इस अट्ठारह वाई को उठा करके इसके नीचे, ठीक है, तो d y by d x minus के आठ एक्स अपॉन अट्ठारह वाई। अब क्योंकि वन कोमा टू पर स्पर्श करती है ये, ठीक है, स्पर्श करती है, तो बस हमें यहाँ पर x के, यानी ये तो हमारा x का मान है, ये हमारा y का मान है, यहाँ पुट कर देंगे तो हमारी प्रवणता निकल जाएगी, ठीक है। मतलब डी वाई डी एक्स जो होता है वो प्रवणता के बराबर होता है m के, जिसको हम m से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए d y by d x one comma two यानी आठ इन माइनस का आठ इंटू वन, अट्ठारह इंटू टू, दो चौक आठ, इसको हम लिखेंगे फोर को, तो इसको हम लिख सकते हैं टू इंटू टू, फोर को लिख सकते हैं हम, ठीक है, ठीक है जी। अब दो नम अट्ठारह यानी माइनस के टू अपॉन नाइन इसका आंसर आ जाएगा। अभी आंसर नहीं आएगा, अभी तो हमें क्या पूछा गया है, आइए देखते हैं हम। हमसे पूछा गया है स्पर्श रेखा का समीकरण। स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करने की जो समीकरण होती है, जो फॉर्मूला होता है वो y minus y one is equal to m x minus x one होता है, ठीक है। बस हमें यहाँ पर सिंपली इसके मान को पुट कर देना है, यानी वाई वन का मान जिस जो बिंदु हमें दिए हुए हैं, यानी one comma two, one x का मान, वाई टू का मान, ठीक है, वो सॉरी टू वाई का मान।
वाई माइनस टू, अब माइनस के टू अपॉन नाइन अभी निकाला हमने, जैसे कि हम देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, ठीक है। अब x माइनस एक्स वन का मान यानी वन है, ठीक है। यहाँ से इसको सॉल्व करा हमने, सॉल्व करने के पश्चात टू एक्स प्लस के नाइन वाई माइनस के बीस is equal to zero, स्पर्श रेखा का समीकरण आ गया है, यही हमें ज्ञात करना था। I hope ये दोस्तों आपको पसंद आया होगा, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो, ठीक है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यदि A vector is equal to I plus के जे माइनस टू के और B vector is equal to three I plus two J minus K, तो ए डॉट बी का मान ज्ञात कीजिए। ए डॉट बी का मान ज्ञात करना है, ए का मान रखा डॉट बी का मान रखा, ठीक है। अब हमने इसकी मल्टीप्लाई इससे की, स्क्वायर मत कर देना क्योंकि डॉट डॉट प्रोडक्ट कर रहे हैं हम, डॉट प्रोडक्ट में स्क्वायर नहीं करते हैं, बस I dot I लिखते हैं जिसका मान वन होता है। इसी प्रकार इसकी मल्टीप्लाई जब इससे होगी, मतलब क्या होता है देखो मैं बताता हूँ आपको। जो आई का गुणांक है ना थ्री है, अब इस आई का गुणांक क्या है वन है, तो वन की जब तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन आ जाएगा, I dot I आ जाएगा, प्लस इसकी मल्टीप्लाई जब इससे करेंगे यानी इसके गुणांक से जब कॉफिशिएंट से इसकी मल्टीप्लाई करेंगे टू की, क्योंकि जे का कॉफिशिएंट तो टू है, तो two J dot J plus के टू के डॉट के, इसी प्रकार माइनस की माइनस में होगी तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। <coughs> हमने पढ़ा था कि I dot I का मान वन, जे डॉट जे का मान वन, के डॉट के का मान वन होता है, तो थ्री टू टू ये होता है सेवन, यानी A dot B is equal to seven आ गया, यानी ए डॉट बी प्रोडक्ट जो आ गया सेवन आ गया हमारा। I hope दोस्तों ये क्वेश्चन भी बहुत ईजी था, अच्छे समझ आया होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यदि y is equal to x cube plus three x square minus seven x plus nine, तो d three y by d x cube का मान क्या होगा? मतलब इसका तीन दफ़े डिफ्रेंशिएट करना है, तीन दफ़े अवकलन करना है। तो सबसे पहले करते हैं d y by d x, ये हो जाएगा हमारा थ्री एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा हमारा यानी तीन दूनी छः, सिक्स एक्स माइनस सेवन हो जाएगा, ठीक है, ठीक है जी। अब दोबारा करते हैं इसका d two y by d x, इसका करेंगे तो यहाँ से तीन दूनी छः यानी सिक्स एक्स हो जाएगा, अब प्लस सिक्स आ जाएगा। अब इसका तिबारा करेंगे यानी d three y by d x square is equal to, क्योंकि इसका मान तो वन ही हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा हमारा, बचेगा सिक्स तो सिक्स आ जाएगा, यही इसका आंसर है। दोस्तों पिछले तीन दिनों से मैंने आपको बिल्कुल भी प्रिपरेशन नहीं कराई है, मेरा बहुत, मेरी बहुत तबीयत ख़राब हो रही थी, मेरे गले में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना रहा था। दोस्तों अब मैं डेली वीडियो बनाऊंगा, तबीयत थोड़ी सुधार में है इस टाइम पे। तो दोस्तों गॉड ब्लेस यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट भाग की तरफ इस आ, पेपर की 2018 का पेपर सॉल्व करा रहा हूँ और नेक्स्ट वीडियो में इसको कंप्लीट कर दिया जाएगा या तीसरी वीडियो में, ठीक है। तो दोस्तों बाय।